अंतराश्टिय योग दिवस के आउसर पर चखोटिया में भी विभिन इस्तानों पर लगाए गए योग शिविर। बुद्धवार 21 को अंतराश्टिय योग दिवस के मौके पर अलमोडा जिले में लोगों ने योग करके निरोगी रहने का संदेश दिया। इस अउसर पर अलमोडा के चखोटिया में भी स्वरश्वती शिशु मंदिर के प्रागण में राश्टिय स्वयम सेवक संग एंव पतंजली योग पीट समीती के सयुक्त प्रयास से एक योग शिविर का आयजिन क्या गया। संग के वरिष्ट पताधिकारी विश्णु दत फुलोरिया ने योग शिविर में योग की महत्ता पर चर्चा की। उन्होंने आचारी महर्शी पतंजली के बताए योग मार्ग पर चलकर पूरा मानाव जीवन सरल्ता से आगे बढ़ते हुए मोक्ष की प्राप्ति का मार्ग बताया। इस अउसर पर डाक्टर विनोद कुमार चिमवाल ने भी नियमित योग करने से स्वास लाब के कई फाइदे गिनाए। इस योग शिविर में महलाओं, बच्चों और पुर्षों ने बढ़ चलकर हिस्सा लिया। सभी ने योग को अपनी नेमित दिन्चरिया में शामिल करने की बात भी धोराई। इस योग शिविर में नारायन सिंग रोतेला, राम सिंग संगेला, गंगा सिंग, डाक्टर विनोच छिमवाल, पूरन संगेला, हेम कांडपाल, शिव कुमार, भोपाल सिंग किरोला, गोपाल, गिरी, पप्पू सती, राम किष्न छिमवाल, तारा आटवाल, मुन्नी डाक्टर आनंद कैडा सहित दर्जनों लोगों ने परतिभाग किया।